नमस्कार दोस्तों बजरंग न्यूज पॉइंट यूट्यूब चेनल में आपका स्वागत है देश के सभी राजियों के मोसम की पलपल की खबरें सबसे पहले प्राप्त करने के लिए आप चेनल को सबस्क्राइब जरूर कर दें आपका अपना चेनल है जांपे आपको मोसम क सही और सटिक जानकारी सबसे पहले परदान की जाती है आंक दिखाएगा सुरज लेकिन दो मई के बाद बीशन गर्मी से मिलेगी राहत मोसम विबाग ने आंधी तुभान बारिस की चेतावनी जारी कीजिया दोस्तों पिछले लगबग एक सबताह से देश के कई राजियो तापमान 45-47 डिगरी सेलसे तक पहुंच गया है लू चल रही है लेकिन बारतिय मोसम विबाग की माने तो दो मई के बाद धीरे दीरे लू कम हो जाएगी और आंधी तुभान बारिस का दोर सुरू हो जाएगा मोसम विबाग ने देश के कई राजियों में 60-70 किलोमेटर परति गंटे की रबतार से आंधी चलने और बारिस ओने की चेतावनी जारी की है तो कांग आपर कैसा रहेगा मोसम चली जानते हैं मोसम विबाग के पुर्वानमान के मताबिक पश्मी असम तिरुपुरा दक्षनी गुजरात तमिलनाडू पाड़ू चेरी सहित कई चेतरो में 40-60 किलोमेटर परति गंटे की रबतार से आंधी तुफान और बारिस आएगी अगले कुछ दिनों में पश्चिमी मद्या परदेश, पूर्वी उतर परदेश, बिहार, जारखंड के कई इलाकों में 30-50 किलोमेटर परति गंटे की रबतार से तेज आंधी चलेगी बार अलकी से मद्यम और कहीं कहीं पर तेज बारिस होने की संभावना है, उतरी हर्याना, उतर पश्चिमी राजस्थान के कई हिस्सों में में गर्जन के साथ अलकी से मद्यम बारिस और 40-50 किलोमेटर परति गंटे की रबतार से आंधी तुफान चलेगा, केरल, दक्चिन तमिल नाड़ू के कई हिस्सों में हलकी बारिस की संभावना है, जबकि गंगे पश्चिमी बंगाल में कई इस्थानों और उप हिमाले पश्चिम बंगाल बिहार सोराश्टर के कई इस्थानों पर 40-50 किलोमेटर परति गंटे की रबतार से हवाई चलेगी, तीन मई के बाद बि पारिस और अल्की बारिस की संबावना है वही उत्राखंड अरुनाचल प्रदेश के कई इलाकों में टेज अंदी के साथ बारिस और ओला वरिष्टी की चेतावनी जारी की गई है पुरोतर बारत में कुछ इस्तानों पर हलकी बारिस हो सकती है विद्रब मराटवाडा पारिस और मेग गरजन की संबावना है पंजाब के उत्री हिसों में हलकी से मध्यां बारिस और गरज के साथ छिट-पुट ओला वरिष्टी होने की संबावना भी बारतिय मुसम विबाग ने जाईर की है मुसम विबागी माने तो आने वाले 24 गंटे के दोरान गंगे पश गंगे पशिम मंगाल, मराठवाडा, मध्या माराश्टर, केरल, तटिया अंदर परदेश, राइल सीमा, तेलगाना, करनाटक, तमिलाडू, पाडू, चेरी में हिट वेव का अलर्ट जारी किया गया है मुसम विबागी ने बताया कि पूर्वी मध्या परदेश, बिहार, गंगे पशिम मंगाल, ओडिसा, उत्री करनाटक में कई जगों पर तेज आंदी तुफान आने की आसंका है, इसके साथ ही कई इलाकों में बारिस का भी अलर्ट जारी किया गया है, दिली एंसियार में मई के पहले सबता में लोगों को गर्मी से रात मिलेगी, कई इलाकों म तेज आंदी तुफान देखने को मिलेगा, अगले 24 गंडे के दोरान लदाख, जमू कस्मीर, हिमाचल परदेश में कई जगों पर अलकी सिमध्यम बारिस और बरबारी देखने को मिलेगी, उत्रा खन में अलकी बारिस की संभावना है, जबकि उंचाई वाले इलाकों में बरफ गिरेगी, पुर्वतर बारत के कुछ इस्तानों पर अलकी बारिस होने का अनुमान जटाया गया है, वर्वनाचल परदेश में अलकी सिमध्यम बारिस और बरबारी की संभावना है, असम में घाले नागा लेंड मनीपूर मीजोरों में बिजली चमगने के साथ तेज जवाएं चलेंगी, विद्रब, मराठवाडा, दक्षिन, 36 गड़ के कुछ हिसों में बारिस और मेग गरजन का अनुमान है, पंजाब के उतरी हिसों में अलकी से मध्यम बारिस और गरज के साथ छिटपूट ओला वरिष्टी की संभावना जटाई गई है, उतरी हरियाना और उतर पशिवी राजस्थान में गरज के साथ अलकी से मध्यम बारिस का दोर देखने को मिल सकता है, बात कर लेते हैं कौन-कौन से राज्यों में चेतावनी है, तो इस वीडियो में आपको आगे उतर परदेश, मध्या परदेश, राजस्थान, पंजाब, हरियाना, दि बिहार, जारखंड, च्छतिसगड, माराष्ट, गुजरात के तमाम एक-एक जीलों के जानकरी आपको देंगे, तो लास्ट तक वीडियो को देखिएगा, बात करने यूपी के मौसम की, उतर परदेश में तीन मई तक लगातार बिशन गर्मी का दोर जारी रहेगा, मौसम बात करें, अगर मध्या परदेश के मौसम की, तो मध्या परदेश के कई इलाकों में भी तापमान 45 दिगरी सेल्सेस को पार कर गया है, मध्या परदेश में बिशन गर्मी का कहर जारी रहेगा, लेकिन तीन मई के बाद मध्या परदेश में हलकी बारिश का दोर भी सुरू हो जाएगा गर्मी का परको बढ़ता जा रहा है अपरेल के आकरी सब्ता में तापमान 38 से 40 डिगरी सेलसियस के पार पहुंच गया है बारती मुसम भी बाकी माने तो आने वाले 24 से 48 गंडे के दोरान मद्या परदेश के कई ही सो में तापमान में जो है बढ़ोतरी होना शुर रहा है गवालियर चंबल समेत नोगाओं खजुराहो रिवा नरसिंगपूर घंडवा खरगोर में टंपरेचर चुमारिश डिगरी के पार पहुंच जाता है लेकिन इस बार मद्या परदेश में रिकोर्ड तोड बारिस हुई है और अपरेल के महीने में तापमान जो है कम और बारिस आंदी का स्ट्रोंग सिश्टम बना था अब तीन मई से मद्या परदेश में एक बार फिर से बारिस का दोर सुरू हो सकता है पश्चिमी विक्षोब की बज़े से मद्या परदेश के कई इलाकों में बारिस होगी बोपाल, इंदोर, जबलपूर, गवालियर, उ बारिस होने की संभावना है, अगर बात करें राजस्थान के मवसम की, तीन दिन बाद फिर बदलेगा पांच सबागो का मौसम, राजस्थान में चार मईंसे आंदी तुफ़ान के साथ आएगी बारिस, राजस्थान में अगले तीन दिनों तक मौसम सुष्क रहने का नु रहे नए पश्यम विक्षोव के परबाव से मोसम में बदलाव देखने को मिलेगा नए सिस्टम के असर से चार मई को जैपूर बर्थपूर विकानेर संभाग में और पांच मई को जैपूर बर्थपूर कोटा विकानेर और जोदपूर संभाग में बुन्दा बांदी या हल और कल तेज आंदी चलेगी बादल चाही रहेंगे और गर्मी से जो है वो कुछ रात मिलेगी वहीं बात करें बिहार जारकंड 36 गड़ की तो बिहार जारकंड और 36 गड़ में लगातार विशन गर्मी का कहर जारी रहेगा जिसको देखते वे बारतिय मोसम विबाग ने यलो एवम ओरेंज अलरेट जारी किया है यहां दोस्तो लगातार गर्मी का जो कह रहा है वो लगातार जारी रहने वाला है मोसम भी बाकि माने तो आने वाले 24 से 48 गंटे के दोरान देश के कई राजियों में लू चलने का कहर जारी रहेगा लेकिन 4 मईश से फिर मोसम बदलाव आएगा और हलकी बारिस के साथ कई राजियों के अंदर बारिस और ओला वरिष्टी होगी तो दोस्तो आप कौन से राजिय से हैं और आपके राजियों का मोसम केसा रहा आप कमेंट करके बताएं वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब कर दें